आपके कई संकर्ट है, कितने लोग उधारी से परिशान है वो हाथ उचा करो उधारी से परिशान हो न вам बहुत आपको मैं सटिकुपाई देता हूँ, देखो मैं आपको जो भी बोल रहा हूँ वो आपके कल्यान के लिए बोल रहा पूँ करके देखो आप क्वच चीजों को देखो, आप देखो, कुछ चीजों को करके जब उसका फाइदा होगा, तब ही तो आप समझाज़ पाऊंगे किया हो रहा हूँ जी भग्वांन, सबते बचन कुरते ही, फाइदा जब होगा तब ही तो अनुब वह हाएगा तो आपको ये बात कहता हूँ ये सुन लिजिए, सबसे पहले तीन चीजों में पित्रूओं की शक्ति काम करती है, कितने चीजों में? तीन चीजों में? देखो सास्त्रों में गव माता तेवीस कोटी तेटीस कोटी देवताओं का निवास्तान है, बोला है, है न? तो क्या ख मुख मैं ब्रह्म अभिष्णु महेश है कंदे में अश्मिनी कुमार नवग्रादी देवता है ऐसे गाई के सरीर में कई दियोतां का स्थान है लेकिन गाई के पेट में पित्रु लोग है क्या है पित्रू लोग है वो गाय का उदर जैसा ही स्वरूप होने से गाय के उदर में पित्रूओं का लोग माना जाता है पित्रू लोग तो अलगी है वो बात बात में करेंगे लेकिन अगर अठारा तारीक से कितने तारीक से दो तारीक तक क्यूंके सत्रा तारीक तक हमारी कता चलेगी पूर्णी मां तक अठारा को पित्रु पक्ष लगेगा तीन तारीक को कृष्णेगरी में नौरात्री शुरू हो जाएगी दो तारीक को महालया मावाश्या किसी भी कष्ट में आप हो देखो आपको बता दूं उदारी हो रोग हो क्या हो रोग कोई लफडा हो को कोई परिशानिया हो घर में अन्बन हो अठारा तारीक से पंद्रा दिन तक कितने दिन पंद्रा दिन तक गाई को गास डालके देखो जादा मैंने आपको कुछ नहीं बोला इस बाने दान करने का पुन्यतों मिले गाई पित्रु दोस्व और पित्रु श्राप से मुक्ति म मिलेगा आपको बहुत बड़ा लाब मिलेगा आपके जीवन में और आप धरम प्रेमी हो तो यूँ भी गाई को गास डालने में सोचना नहीं चाहिए गाई को गास डालना तो मनुष्य का करतव यह है मां डेड़ वर्ष तक दूद देती है मरते दम तक दूद देने वाली गाई को गास डाले वो ही मनुष्य है अब मैंने कहा के जल स्वरूप में पित्रू लोग है इसलिए आम नादी तलाब के किनारे पिंडे के पास मटकी के पास रोज मटकी के पास दिया जलाने वाले कोई हैं क्या देखो इतने लोग जलाते हैं यह सब बता रहे हम जला रहे और राजस्तान ही होंगे क्योंके राजस्तान में यह परंपरा है बाकी लोग समस्ते नहीं राजस्तान यह बढ़ा यूँ वीवेक और संस्कारों और अनेक प्रकार के वुपायों का ज्याता राज्य है राजस्तान सत्के वचन गुर्दे आपको बता दूँ के जल स्वरू पित्रू लोग है तो जल में मचलियां रहती है जी भगवन तो अगर ये पंद्रा दिन तक आपके पास कोई जलासई हो जा मचलियां निवास करती हो उदर आटे की गोलियां अगर डालो सोल वे दिन ही दुखों से छुटकार आप मैसूस कर सकते हैं और गुर्देव स्वयम अपने मुक से कह रहे हैं तो खाली उपाई नहीं बता रहे हैं अपनी साधना का बल भी उसमें डाल रहे हैं ये द्यान रखना कोई यहां कता नहीं चल रही है यहां साधक के मुक से साधना का बल का विच्तरन हो पुछग्र वरेन के डीज़ लीगोगरे पुछ गुर्देरक्रेंशर के और पिट्रुवों का स्वरूप पिट्रुवों की शक्ति कवह में आती है किस तो तीन छीज पंद्रा दिन करो आपके पित्रुवझा की तिति आप जानते हो 15 दिन में कोई ती तुमें पित्रों की तिती हो उस दिन अलग विशेश पूजा करो तो बात अलग उसके लिए विशेश दिन में विशेश देखो आपके दादा जी किस तिती में गए तीज, चोथ, पांचम, छट, सांतम, आठम, नवमी, दसमी आप जानते हो क्या तो उस दिन विशेश पूजा करो अलग बात बाकी 15 दिन भी कववे को गाटिया डालो मचलियों को आठे की गोलिया डालो और गाय को गास्त खिलाओ अगर 15 दिन ये काम कर लिया सोल वे दिन, सोला सुख से पूर्ण संपूर्ण जीबन हो जाएगा जै गुर्जे